नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी काम बहुत बहुत स्वागत है वैसे तो दुनिया में एक से बढ़कर एक हेट और फिट फिट फीमर बॉडी बिल्डर हैं जो दुनिया भर में अपना नाम कमाने के लिए काफी कड़ी मेहनत करती है आज हम आपको एक ऐसी ही फिटनेस विमन के बार में बताने जा रहे हैं जिन्होंने दुनिया भर में इतना नाम कमाया है और इतनी जल्दी से अपने आपको इतनी पॉपुलरेटी दिलवाई है कि लोग इनको देखकर काफी ज़दा हैरान होते हैं इनके नेम और फेम के चर्चत दुनिया भर में है तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं यह एक बिकनी अथलीट है इनका जनम 1991 में पिट्रिट्यो रिकेन में हुआ था और इनकी हाइट 5.5 इंच है और इनका वजन 56-61 के बीच में रहता है यह श्रीना ने काफी सारे बॉडि बिल्डिंग कॉम्पिटिशन खेले हैं जिनमें उनोंने दुनिया भर के लोगों को अपना दिवाना बना लिया और उन सारे कॉम्पिटिशन को जीत कर यह भी साबित कर दे के महिला है अगर शाहे तो वह कुछ भी कर सकती है इन्होंने अपने साथवेश शो के दोरान 2013 में एनपी सी जूनियर नैशनल चेंपिशिप में अपना पहला प्रोकार्ट जीत कर दुनिया भर के लोगों को गर्विश महसूस कराया केवल 22 साल के उमर में ही उन्होंने यह अंदाजा लगा लिया कि उनको अपनी लाइफ में क्या करना है और अपना बोल क्लियर करके उन्होंने उसके लिए काफी कड़ी मेहनद करनी भी शुरू कर दी और इसलिए उन्होंने एक प्रोफेशनल बिक्नी अथलीट बनने की तैयारी शुरू कर दी अपना प्लहला प्रोकार्ट जीतने के बाद उन्होंने अपना पहला कॉम्पिटिशन 2013 में IFBB PWB TAMPA PRO खेला था उन्होंने 2013 में अपना आखरी कॉम्पिटिशन IFBB वैलेंटी गोल्ड कप प्रो खेला जिसमें उन्होंने 7 वस्थां प्राप्त किया लगवग दो साल की काफी कड़ी मेनत के बाद इन्होंने इतनी पॉपुलरिटी गेन कर ली के हर कोई इनके जैसी फिटनेस पाना चाहता था और इनके फॉलोवर्स भी इतने सारे हो गए के सभी लोग इनको नोटिस करने लगे और 25 साल की उम्र में 2016 में यह दुनिया भर के सामने एक फिटनेस आइकन के रूप में सामने आई और इसी के साथ उन्होंने इंस्टाग्राम पर इतनी ज्यादा फेमस फॉपुलरिटी गेन कर ली के हर कोई इनका दिवाना हो गया और इनहीं की तरह फिटनेस पाना चाहता था तो हमारी आज की यह female bodybuilder आपको कैसी लगी हमारी आने वाली next वीडियो में हम आपको इनके बारे में और भी अधिक चांकारी देंगे जैसे कि इनके workout routine से related और इनके diet plan से related तो हमारे चैनल पर बने रहे हैं